पाठ 22 कहानी लेखन Story Writing. कहानी गद्य साहित्य की अत्यंत लोकप्रिय रचना है। आज लोगों के व्यस्त जीवन में कहानी की अत्यंत उपयोगिता है। वास्तव में किसी घटना का गद्य साहित्य में मनोरंजक वर्णन ही कहानी है। कहानी लिखते समय निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना चाहिए। क, कहानी की भाषा सरस और मधुर होनी चाहिए। ख, कहानी में केवल एक ही घटना का वर्णन करना चाहिए। ग, शीर्षक छोटा व आकर्षक होना चाहिए। घ, कहानी शिक्षाप्रद होनी चाहिए तथा अंत में कहानी से मिलने वाली शिक्षा भी लिखनी चाहिए। न, कहानी में जिज्ञासा बनी रहनी चाहिए। बुद्धि ही बल है। किसी जंगल में एक शेर रहता था। वह सारे छोटे-छोटे जानवरों को बहुत परेशान करता था। सभी जानवर शेर से बहुत भयभीत रहते थे क्योंकि उनका जीवन सुरक्षित नहीं था। सब जानवरों ने मिलकर एक योजना बनाई कि हम लोग प्रतिदिन एक-एक जानवर शेर को भोजन के लिए देंगे। इससे शेर को भोजन भी मिल जाएगा और हमारा जीवन भी स्वतंत्र हो जाएगा। जानवरों के मुखिया ने शेर के समक्ष अपना प्रस्ताव रखा। शेर ने यह शर्त स्वीकार कर ली। उसने सोचा कि रोज घर बैठे भोजन मिलता रहेगा तो इससे अच्छी और क्या बात है। कुछ दिन सब ठीक चलता रहा। एक दिन की बात है, उस दिन खरगोश की बारी आई। खरगोश ने अपने मन में एक योजना बनाई और वह दिन भर इधर-उधर घूमता रहा। शाम के समय वह शेर के पास पहुंचा। शेर भूख से बहुत परेशान और क्रोधित था। उसने क्रोध में भरकर खरगोश से देर से आने का कारण पूछा। तब खरगोश ने नम्र भाव से कहा, महाराज, मैं तो आपके पास ही आ रहा था, लेकिन मार्ग में एक दूसरा शेर मिल गया जो मुझे खाना चाहता था। मैं किसी तरह बचता बचाता यहाँ पहुंचा हूँ। यह सुनकर शेर और क्रोधित हो गया। उसने खरगोश से दूसरे शेर के पास ले चलने को कहा। खरगोश शेर को एक कुएं के पास ले गया और बोला कि यह शेर आपके आने की खबर पाकर डर कर इस कुएं में छिप गया है। शेर ने कुएं में झांका तो उसे अपनी परछाई दिखाई पड़ी। शेर ने जोर से दहाड़ लगाई। कुएं से वही प्रतिध्वनि आई।
शेर ने सोचा, सचमुच अंदर शेर है। वह गुस्से में कुएँ में कूद पड़ा और डूबकर मर गया। शिक्षा, जिसके पास बुद्धि है, उसके पास बल है। बया और मूर्ख बंदर। वर्षा का मौसम था। लगातार बारिश हो रही थी। लोग अपने अपने घरों में बैठे थे। कोई भी बाहर दिखाई नहीं पड़ रहा था। मनुष्य ही नहीं, पक्षी भी अपने अपने घोंसलों में बैठे थे। ऐसे ही समय में पेड़ की एक डाल पर एक बंदर बैठा था। वह बारिश में भीग चुका था। उसके दांत कटकटा रहे थे और वह कांप रहा था। वह जाता भी तो कहाँ, क्योंकि उसके पास तो कोई घर ही नहीं था। बंदर जिस पेड़ पर बैठा था, उसी पेड़ पर एक बया का घोंसला था। वह अपने सुंदर से घर में घुसकर बैठी हुई थी और बाहर का दृश्य देख रही थी। उसे बंदर दिखाई पड़ा तो उसकी हालत देखकर बया को दया आ गई। वह बोली, बंदर भैया, आप तो बहुत भीग गए हैं। अगर वर्षा शुरू होने से पहले आप भी अपने लिए घर बना लेते तो आज आपको यह तकलीफ न उठानी पड़ती। यह सुनकर बंदर को गुस्सा आ गया। वह बोला, चुप हो जा, मुझे तुम्हारी उपदेश की जरूरत नहीं है। लेकिन बंदर भैया, आपकी तो मनुष्यों की तरह दो हाथ हैं। तुझसे एक बार कह दिया ना कि उपदेश मत दो। बंदर भैया, यदि तुम्हारी तरह मेरे भी दो हाथ होते तो? बंदर को गुस्सा आ गया। वह चिढ़कर बोला, अच्छा तो तू बोलना बंद नहीं करेगी? तूने अपना घोंसला बना लिया है तो दूसरों को उपदेश देने चली है। ठीक है, मैं तुम्हें भी बिना घोंसले का कर देता हूँ। बंदर ने छलांग लगाई और बया के घोंसले को तोड़कर जमीन पर फेंक दिया। बेचारी बया अपने प्राण बचाने के लिए पेड़ के पास झुरमुट में छुप गई। अब बया को समझ में आ गया कि मूर्ख को उपदेश नहीं देना चाहिए। शिक्षा, मूर्ख को उपदेश देने का परिणाम बुरा होता है। सच्ची माँ। किसी गांव में दो स्त्रियां रहती थीं। उनमें से एक का नाम सुमति था और दूसरी का कलाप्रिया। कलाप्रिया निसंतान थी। वह बहुत ही झगड़ालू और ईर्ष्यालु प्रवृत्ति की महिला थी। सुमति के एक पुत्र था। उसका स्वभाव बहुत ही नम्र था। एक दिन कलाप्रिया ने सुमति के पुत्र को चुरा लिया। जब सुमति ने कलाप्रिया से अपना पुत्र वापस मांगा तो कलाप्रिया झगड़ा करके कहने लगी कि यह पुत्र मेरा है, इस पर तुम्हारा कोई अधिकार नहीं है। अंत में दोनों झगड़ते हुए न्यायाधीश के सम्मुख पहुंचे। दोनों ही उस बच्चे को अपना पुत्र बता रही थीं।
थोड़ी देर न्यायाधीश सोच में पड़ गए। अंत में असली माँ का पता लगाने के लिए न्यायाधीश ने एक उपाय सोचा। उसने आदेश दिया, इस बच्चे के दो टुकड़े कर दो और एक एक टुकड़ा दोनों को दे दो। न्यायाधीश के निर्णय को सुनकर सुमति की ममता जाग उठी। वह रोने और चिल्लाने लगी। कलाप्रिया चुप रही। सुमति ने कहा, सरकार, आप इस बच्चे को मत मारिए। मैं तो इसके बाल काटना भी सहन नहीं कर सकती। आप इसे कलाप्रिया को दे दीजिए। कम से कम बच्चा जीवित तो रहेगा। अब न्यायाधीश को पता चल गया कि असली माँ कौन है। उसने तुरंत आदेश दिया कि बच्चा सुमति का है, इसे ही दे दिया जाए और कलाप्रिया को कारागार में डाल दिया जाए। शिक्षा ममता माँ की सबसे बड़ी पहचान है। स्वर्ग का फल। चंपक वन में एक बहुत ही नटखट बंदर रहता था। उसकी शरारतों से वन के सभी छोटे जीव जंतु बहुत परेशान रहते थे। वह पेड़ पर बैठे बैठे जानवरों के ऊपर कंकड़, पत्थर फेंका करता था। एक दिन सभी जानवरों ने मिलकर उसे मजा चखाने का विचार किया। योजना अनुसार एक लोमड़ी पेड़ के नीचे आई। वह बंदर से बोली, हे बंदर भाई, तुम तो बहुत ही सुंदर हो। तुम्हारे शरीर पर उगे रोए कितने कोमल हैं। तुम्हारी पूंछ कितनी अच्छी है। अपनी प्रशंसा सुनकर वानर फूलकर कुप्पा हो गया। लोमड़ी फिर बोली, भाई, एक बात है, तुम्हारा शरीर जितना सुंदर है, उस पर यह तुम्हारा लाल रंग का मुँह शोभा नहीं देता। यदि तुम्हें स्वर्ग का फल प्राप्त हो जाए तो तुम्हारा मुँह चंद्रमा के समान सुंदर हो जाए। यह सुनकर बंदर बोला, यह स्वर्ग का फल कहाँ मिलेगा? लोमड़ी बोली, स्वर्ग का फल हाथी के मस्तक में होता है। तुम पेड़ पर बैठकर हाथी का इंतज़ार करो। जब तुम्हें हाथी आता हुआ दिखाई दे तो तुम उसके मस्तक पर पत्थर मारना। इससे स्वर्ग का फल नीचे आ जाएगा। जब वह सूंड उठाए तो तुम वह स्वर्ग का फल निकाल लेना। सुंदरता के लोभ में बंदर ने वैसा करने का निश्चय किया। पेड़ पर बैठकर हाथी का इंतज़ार करने लगा। सामने से एक हाथी आता हुआ दिखाई दिया। बंदर ने उसके मस्तक पर पत्थर से मारना शुरू कर दिया।
हाथी अत्यंत क्रोधित हो गया। उसने बंदर को पकड़ने के लिए अपनी सूंड उसकी ओर बढ़ाया। बंदर ने सोचा कि हाथी उसे स्वर्ग का फल दे रहा है। उसने जैसे ही स्वर्ग का फल लेने के लिए हाथ बढ़ाया, हाथी ने उसे अपनी सूंड में पकड़ लिया और पटक पटक कर मार डाला। उसे वास्तव में स्वर्ग का फल मिल गया। शिक्षा, जो जैसा करता है उसे उसका परिणाम वैसा ही मिलता है। रंगा सियार। किसी जंगल में एक सियार रहता था। एक बार भोजन की तलाश करते हुए वह एक नगर के पास पहुँच गया। सियार को देखकर कुछ कुत्ते भौंकते हुए उसकी ओर झपट पड़े। सियार सामने की ओर दौड़ता हुआ नगर में घुस गया। सामने उसको धोबी का नांद दिखाई दिया। कुछ उपाय न देखकर वह नांद में कूद गया। उसे न देखकर कुत्तों ने पीछा करना छोड़ दिया, लेकिन सियार नांद से निकल नहीं पा रहा था। नांद में नील का पानी था। पानी में डूबे रहने के कारण उसका शरीर ठंड से कांप रहा था। भूख प्यास से उसका हाल बेहाल था। रात भर उसमें पड़े रहने के कारण वह अधमरा सा हो गया था। सुबह होने पर धोबी ने नांद में सियार को देखा। उसे मरा हुआ समझकर वह नांद उठाकर नील सहित उसे दूर फेंक दिया। सियार की जान बच गई। उसने इधर-उधर देखा, धोबी और कुत्ते उसे कहीं नहीं दिखाई पड़े। वह जान बचाकर वहाँ से भाग खड़ा हुआ। जंगल में पहुंचकर वह रुका। उसने अपने शरीर पर नजर डाली तो देखा कि सारा शरीर नीला पड़ गया है। काफी देर तक नीले पानी में रहने के कारण उसके शरीर का रंग काफी पक्का हो गया था। सियार ने मन में सोचा, शरीर का रंग बदलने का कुछ फायदा उठाना चाहिए। उसने सियारों को एकत्र किया और बोला कि वन देवी ने औषधियों से रस निकालकर मेरा अभिषेक किया है और जंगल का राज्य मुझे दे दिया है, इसलिए अब मैं जंगल का राजा हूँ। सियारों तथा अन्य जानवरों ने भी उसकी बात पर विश्वास कर लिया। वह जंगल का राजा बना दिया गया। सियार अत्यंत घमंडी हो गया। वह अन्य सियारों तथा जानवरों पर अत्याचार करने लगा। इससे सभी सियार और जानवर दुखी रहने लगे।
एक सियार अत्यंत बुद्धिमान था। उसने कहा, मैं इसका घमंड दूर कर दूँगा। शाम को तुम लोग पास वाले टीले पर एकत्र होकर ज़ोर ज़ोर से चिल्लाना शुरू कर देना। आगे का कार्य शेर, बाघ, चीता आदि का है। शाम को जब टीले पर एकत्र होकर सभी सियार हुआ हुआ करने लगे, तब सियार से रहा न गया। अपने स्वभाववश उसने भी वहीं से सबके स्वर में स्वर मिलाना आरंभ कर दिया। जैसे ही सियार का भेद खुला, शेर, बाघ, चीता आदि ने उसे दबोचकर मार डाला। शिक्षा। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि झूठ ज़्यादा दिनों तक नहीं छिप सकता है।